आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोड़ो खीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट विडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनोड करें प्रशन दिया गया है है हैलोजन के परमाडू करमांग की बृद्धी के साथ हाइड्रोजन हैलाइडो के अपचायक छमता क्यों बढ़ती है ठीक है चलिए देखते हैं तो अपचायक का मतलब क्या है ठीक अपचायक का मतलब जिसका ऑक्सी करड़ हो रहा हो ठीक है और ऑक्सी करड़ का मतलब इलेक्ट्रोन की हानी हो रही हो ठीक यह चीज़ अगर क्लियर है हमें यह चीज़ पता है तो हम यह सवाल कर लेंगे देखें हैलोजन की बात कर रहा ह तो 7A में हमारा हैलोजन आता है सबसे पहले फ्लोरीन फिर क्लोरीन फिर ब्रोमीन और फिर आयोडीन और लाश्ट में एस्टेनीन और एक नीचे तत्वर रहता है वो रेडियो एक्टिव होता है प्रमाडू क्रमांक की बात करें तो 9, 17 ठीक है इसका पैतेस आयोडीन का तिरपन और एस्टेनीन का पिच्चासी ठीक है तो जब भी आप उपर से नीचे जाते हो किसी भी समू में तो प्रमाडू क्रमांक बढ़ने के साथ साथ जो आकार होता है प्रमाडू का वो बढ़ता है और विध्यत्रडात्मक्ता जो होती है जिसको हम E-N से दरशार रहे है वो क्या होती है वो घटने लगती है और आपको पता है पूरे आवर सालरीम सबसे ज़यादा विध्यत्रडात्मक्ता फ्लोरीन की है ठीक है तो यहां पर hydrogen halide की बात करते हैं, तो hydrogen halide क्या होगा, HF होगा, SCL होगा, HBR होगा, HI होगा, यह सब hydrogen halide होगे, HAT, यह सब hydrogen halide होगा, ठीक है, तो खेल किसका है, खेल है, हेलोजन का यहां पर, अगर हेलोजन के बारे बता है, तो कर लेंगे सवाल को, ठीक है, तो fluorine की आकार, बहुत ही छोटा है, और विद्यो त्रड़ात्मक्ता फ्लोरीन का यहां पर, क्या है, बहुत ही चाहता है, तो विद्यो त्रड़ात्मक्ता जादा है, इसका मतलब electron, को पकड़र रखने की, या electron कहीं से अगर लेना हो उस कोड़ों में, तो उसकी जो चाहता है, वो बहुत ही प्रबल है, ठीक है, तो जब electron को खीचने की चाहता, इसके अंदर प्रबल है, ठीक है, तो यह electron त्यागीगा तो है नहीं, और आकार भी इसका बहुत ही कम है, चोटा है मतलब, और यहाँ पर जैसे नीचे आ रहे हो तो आकार बढ़ रहा है, आकार बढ़ रहा है तो नाभीक से आकरसड बल कम होगा, जैसे आकार चोटा है तो electron से आकरसड जादा, आकार बढ़ा तो electron का, electron और नाभीक का आकरसड जादा, यहाँ पर इलेक्ट्रोन और नाविक का आकरसड देखिए एक चीज गलत हमने बोल दी जैसे आकार बढ़ा है तो इलेक्ट्रोन और नाविक का बीच का आकरसड जो होगा अगर आकार बढ़ा है तो कम होगा अगर आकार छोटा है तो इलेक्ट्रोन और नाविक के दनाविश के बीच का आकरसर बहुत ही अधिक होगा तो इलेक्ट्रोन त्याग नहीं पाएगा, लेकिन आकार अगर बढ़ा है, तो आकर सड़ बद कम होगा, तो इलेक्ट्रोन त्याग देगा, और इलेक्ट्रोन अगर त्याग रहा तो इसका मतलब आक्सिकरण हो रहा है, तो एक अपचायक है, लेकिन फ्लॉरीन का आकर बहुत यानि, जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं, तो प्रमाड़ू करवांग बढ़ने लगता है, तो इलेक्ट्रोन आकार बढ़ने के साथ साथ, विद्दृ रिरात्मक्ता काम है, होती है, और इलेक्ट्रोन असानी से निकल जाता है, तो आक्सिकरड होता है, यानि के अपचायक है, तो कारड क्या है, कारड जो है, वो है, आपका विद्दृ रिरात्मक्ता के साथ, विद्दृ रिरात्मक्ता घटने के साथ, आकार बढ़ता है, आकार बढ़ता है, ओके, थैंक्यू,